Good morning friends, futures and option series का ये नाइन्थ वीडियो है। लास्ट वीडियो में हमने सीखा था डेबिट स्प्रेड्स क्या होते हैं, कितने तरह के होते हैं, कैसे इनको डिप्लॉय किया जा सकता है और डिफरेंट सिनेरियोज के थ्रू समझा था कि किस तरह से आप इसमें पैसा बना सकते हैं, क्यों आप इसमें पैसा बनाते हैं, इसके पीछे का लॉजिक क्या होता है, Delta का क्या रोल होता है एंड ऑल that. उस वीडियो में ही मैंने आपको बताया था कि हम इसका एडजस्टमेंट सीखेंगे। नेक्स्ट वीडियो में if you remember हमने ये चीज़ को डिस्कस किया था कि यहाँ पे एक ब्रेकआउट आता है और हमने यहाँ कहीं पे Debit Spread डिप्लॉय करके ये समझा था कि जब ये हमारे फेवर में जाता है तो किस तरह से हम पैसा कमाते हैं। उसी वक्त हमने ये भी डिस्कस किया था कि नेक्स्ट वीडियो में हम इसको डिस्कस करेंगे जहाँ पे कि हम एक Debit Spread डिप्लॉय कर रहे हैं लेकिन वो ब्रेकआउट होने के बाद फेल हो जाता है और हम एक Debit Spread में जो कि बुलिश बायस का था उसमें ट्रैप हो जाते हैं। तो फिर हम क्या कर सकते हैं अपने लॉसेस को मिनिमाइज करने के लिए या फिर एक लॉस मेकिंग ट्रेड को प्रॉफिटेबल ट्रेड में कन्वर्ट करने के लिए। आज के वीडियो में मैं आपको दो एडजस्टमेंट्स के बारे में बताऊंगा। तो पहला, पहले टाइप का सिनेरियो वो होगा जहां पे कि आपको लग रहा है कि मार्केट ने पूरा 180 डिग्री का रिवर्सल ले लिया, मतलब आपने ये ब्रेकआउट ट्रेड किया और बाद में आपको रियलाइज हुआ कि नीचे यहाँ पे एक आरएसआई में डाइवर्जेंस बन रहा है और अब आपको लग रहा है डाइवर्जेंस बन रहा है तो ये ब्रेकआउट शायद सक्सेसफुल नहीं होगा, बट आप शुरू में मान लो कि मिस कर गए हो देखना और अब आप ऑलरेडी एक Bull Call Spread में ट्रैप हो गए हो, तो आप वहां से सिचुएशन को कैसे एडजस्ट करेंगे। सेकंड वो सिनेरियो देखेंगे जहां पे कि आपको लग नहीं रहा है कि ये डाइवर्जेंस सक्सेसफुल होगा या मान लो कोई डाइवर्जेंस था ही नहीं, आपको ऐसा लग रहा है कि मैं ट्रैप तो हो गया हूँ बट शायद मार्केट पूरी तरह गिरेगा नहीं नीचे या पूरी तरह ऊपर नहीं जाएगा, मैं अनक्लियर हूँ। तो आप किस तरह के एडजस्टमेंट करके अपने अपने कैपिटल को थोड़ा सा सेफ गार्ड कर सकते हैं। तो ये दो टाइप के एडजस्टमेंट आज के वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा। तो चलते हैं ऑप्स्ट्रा के Option Simulator में। But before we go there, अगर आपने ये वाला पार्ट एट वीडियो नहीं देखा है तो आपको Debit Spread का कोर डेफिनेशन ही समझ नहीं आएगा कि क्या होता है, इसलिए ज़रूर पहले देख लो। चैनल पे आओगे, प्लेलिस्ट है यहाँ पे एक फ्यूचर्स एंड ऑप्शन की, व्यू फुल प्लेलिस्ट करोगे तो you will see all the videos are there. अभी तक जो हमने आठ वीडियो बनाए हुए सारे यहाँ पे मिलेंगे और ये है जिस ये वो वीडियो जिसमें हमने Bull Call Spread और Bear Put Spread को डिटेल में समझा है। <clears throat> ऑप्स्ट्रा में आ जाते हैं, ऑप्स्ट्रा में Option Simulator पे आ जाते हैं। ये Option Simulator है। अब हमें करना क्या है, हम यहाँ पे हैं, ये एक ब्रेकआउट होने लग रहा है यहाँ पे, यहाँ पे ओपन इक्वल्स टू हाई है, अभी तक हमें कंफर्म नहीं है ब्रेकआउट हुआ है कि नहीं। इस कैंडल ने एक बहुत अच्छी बुलिश कैंडल बनी है, ये थर्टीन सितंबर 2023 की बुलिश कैंडल है। तो अब मैं चाहता हूँ कि नेक्स्ट डे निफ्टी अगर इसके हाई के ऊपर क्लोज हो जाए ये वाली कैंडल, तो मुझे लग रहा है कि ये शायद ब्रेकआउट सक्सेसफुल हो।
इस बायस के साथ मैं एक Bull Call Spread डिप्लॉय करना चाहता हूँ। ठीक है, ये कौन सी तारीख है? चौदह सितंबर थर्सडे है, यानी कि हम लगभग सवा तीन बजे के आसपास देखेंगे थर्सडे थर्टीन फोर्टीन सितंबर को, और एक Bull Call Spread डिप्लॉय करेंगे क्योंकि ये इसके हाई के ऊपर है। ठीक है, थर्सडे फोर्टीन सितंबर थर्सडे है, तो हमें उसके नेक्स्ट एक्सपायरी के लिए Bull Call Spread डिप्लॉय करना पड़ेगा। तो फोर्टीन सितंबर का नेक्स्ट एक्सपायरी होगा ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर। एक्सपायरी सेलेक्ट कर लिया। कहाँ से शुरू करेंगे हम इस सिमुलेशन को? फोर्टीन सितंबर से कहाँ तक चलाएंगे? ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर तक, जो एक्सपायरी तक। ठीक है, कब डिप्लॉय करेंगे? अभी ये नौ बज के सोलह मिनट हो रहे हैं, हम इसको at the end of the day deploy करना चाहते हैं। लगभग तीन बजे, सवा तीन, सोलह, तीन सोलह पे आ जाएगा। तीन बज के सोलह मिनट पे हम इसको डिप्लॉय करना चाहते हैं। गेट the option chain. अगर मुझे एक Bull Call Spread डिप्लॉय करना है तो मुझे क्या करना होगा? एक एटीएम या आईटीएम का कॉल को बाय करना होगा और एक out of the money call को सेल करना होगा। तो इस वक्त बीस हज़ार एक सौ के आसपास निफ्टी चल रहा है स्पॉट पे। मुझे क्या करना है, एक बीस हज़ार एक सौ के या बीस हज़ार एक सौ से थोड़ा नीचे एक कॉल को मैं बाय कर सकता हूं और एक out of the money call को जाके सेल कर दूंगा। तो चलते हैं नीचे ऑप्शन चेन में। यहाँ पे आ गया बीस हज़ार एक सौ पचास पे एटीएम है, तो मैंने बीस हज़ार एक सौ के कॉल को क्या कर लिया, एक बाय कर लिया और एक नीचे आ जाता हूँ बीस हज़ार चार सौ के इसको कॉल को सेल कर दिया। क्यों चार सौ किया है? <clears throat> हमें एक सिग्निफिकेंट Delta का डिफरेंस रखना है जो हमने लास्ट वीडियो में समझा, और आसान तरीके से समझना है तो देखो कि मुझे एक respectable risk to reward ratio मिलना चाहिए एक Debit Spread में वन इस टू टू के आसपास। यहाँ पे मुझे ऑलमोस्ट वन इस टू टू मिल रहा है, तो मैंने मेरे हिसाब से फिर बीस हज़ार चार सौ एक अच्छी out of the money call है, ये मैंने सेल कर दिया। नेक्स्ट डे क्या होता है, फ्राइडे को नौ बज के सोलह मिनट पे मार्केट खुला, मैं आठ सौ बावन रुपये के साथ प्रॉफिट में हूँ। क्यों? क्योंकि ये मैंने यहाँ डिप्लॉय किया, अगले दिन गैप अप हुआ और मेरे डायरेक्शन में ही जा रहा है ट्रेड। हम ये हमारे अगेंस्ट कब जाने लगा है, ये वेंसडे को गया है। तो हम थोड़ा सा फास्ट चलते हैं क्योंकि यहाँ तक तो हमें पता है हम पैसे कमा रहे हैं। मंडे हुआ, मंडे को मुझे ये हुआ। अब क्या हुआ, मैं फिर से एक दिन से मूव करता हूँ। वेंसडे सुबह नौ बज के सोलह मिनट पे मैं लगभग साढ़े तीन हज़ार रुपये के प्रॉफिट लॉस में हूँ। क्यों हूँ? क्योंकि ये बहुत बड़ा गैप डाउन हुआ है। चलो इसको देखने के लिए हम क्या करते हैं, बीस सितंबर है, बीस सितंबर को हम पंद्रह मिनट के चार्ट पे लेके चलते हैं। ट्वेंटी सितंबर पे आ जाते हैं, ट्वेंटी सितंबर पे आ जाते हैं पंद्रह मिनट के चार्ट पे। यहाँ पे उस दिन मार्केट गैप डाउन हुआ। इस वक्त हम यहाँ पे हैं, नौ बज के सोलह मिनट यहाँ पे वो कैंडल खुली। हम इस वक्त यहाँ पे हैं उन्नीस हज़ार नौ सौ अठानवे के आसपास, जब मुझे ये लॉस हो रहा है। देखो, अगर आप एक Option Strategy डिप्लॉय करके ट्रेड करते हो ना, और अगर आप 9:20 के Straddle सेलर्स की कैटेगरी में नहीं आते हो, तो जनरली आप क्या करते हो कि जो सवा नौ से दस के बीच में जब मार्केट खुलते ही जो वोलेटिलिटी होती है मार्केट में, उस पीरियड को अवॉइड करते हो before you go for an adjustment. तो अभी हम क्या कर रहे हैं, हम इस वक्त यहाँ पे हैं, हम 15 मिनट के बाद देखते हैं सिचुएशन क्या बनती है। 15 मिनट के बाद ये कैंडल बन गई है, ठीक है। अभी हम कहाँ पे, नौ बज के तीस मिनट पे ये कैंडल बन चुकी है। ये कैंडल देख के मुझे कहीं से भी नहीं लग रहा कि यहाँ पे कोई बेरिश सिग्नल्स हैं। गैप डाउन हो चुका है, वो मेरे कंट्रोल में नहीं है। But now what I am doing is I am waiting for the price action to confirm, to give me some signals कि अभी क्या होने वाला है, क्या ये गैप फिल होगा और या फिर ये नीचे चला जाएगा, क्योंकि ये ब्रेकआउट लेवल पे है, यहाँ से सपोर्ट ले लिया है, एक ठीक ठाक कैंडल बनाई है। I will have to wait. मैं क्या करूँगा, अभी मैं एडजस्टमेंट नहीं कर रहा हूँ, I am waiting. अभी बहुत ज़्यादा वोलेटिलिटी है इसलिए मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ। नौ पौने दस बजे मैं देख रहा हूँ कि यहाँ पे मुझे लॉस हो गया 4200 का, लेकिन अगर मैं प्राइस सेक्शन देखता हूँ यहाँ पे एक और कैंडल बनी। ये कैंडल मुझे क्या बोल रही है कि मैं थोड़ा बेरिश हूँ, लेकिन ये कैंडल पहली वाली कैंडल के अंदर है, it's kind of an inside bar. इसलिए क्या है, अभी तक मेरा इनडिसीजन मेंटेन्ड है। अगर मैं यहाँ पे जाके देखूँ ना, एक मेरी जो ओपनिंग रेंज है वो अभी तक इंटैक्ट है। अभी तक मुझे कुछ भी कंफर्मली नहीं पता चल रहा है कि मैं बुलिश हूँ या बेरिश हूँ, ठीक है। तो मैं अभी एडजस्टमेंट करने वाली पोजीशन में नहीं हूँ। देखो, एडजस्टमेंट करना आपके हाथ में है। आप चाहें तो पहली कैंडल से आपको लग रहा है और आप डर गए हैं, आपको पैनिक हो रहा है, तो आप एडजस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। मैं एक तरीका बता रहा हूँ जो मैं इनिशियल वोलेटिलिटी को अवॉइड करके कुछ थोड़ा वेट करते हैं, प्राइस को थोड़ा सेटल होने देते हैं। एडजस्टमेंट करने के लिए तो हमारे पास अभी 2 दिन पड़े, अभी हम वेंसडे पे ही हैं, so we still have enough time to make adjustments later, but let the price settle down. तो मैं वो एक सिनेरियो लेके आपको समझा रहा हूँ। अभी हम क्या कर रहे हैं, 15 मिनट से फिर से आगे बढ़ते हैं। 10 बजे की क्या, यानी कि तीसरी कैंडल बन गई है। अब तीसरी कैंडल ये वाली है। If you look at the third candle you can easily realise कि ये भी एक इनसाइड बार है। ये जो, जो इनिशियल रेंज है ना वो भी उसके अंदर है और उसने जो मेरा ब्रेकआउट का लेवल था वहीं से वो भी सपोर्ट ले रही है। तो अभी तक मुझे बिल्कुल पता नहीं है कि क्या ये गैप फिल होगा और या प्राइस नीचे चली जाएगी। So I am not in a position to make any adjustments and I am still in the waiting game. So मैं और 15 मिनट का वेट करता हूँ और मेरा लॉस 4600 हो चुका है। Now if I look at this candle, this candle is telling me कि मैं थोड़ा बेरिश हो गया हूँ। मार्केट मुझे बोल रहा है कि मैं अब बेरिश हूँ। क्या हुआ इस कैंडल ने मेरी इनिशियल रेंज को तोड़ा, ब्रेकआउट लेवल के भी नीचे क्लोजिंग दे दी है और ये दिखने में भी बेरिश है।
यहाँ आके मुझे लगता है कि शायद ट्रेंड बदल गया है, और बदल नहीं गया है, ट्रेंड बुरी तरह से 180 डिग्री का रिवर्सल मार चुका है, क्योंकि डेली चार्ट पे अब मुझे डाइवर्जेंस भी दिखने लगा है और यहाँ पे मेरा ब्रेकआउट लेवल के कैंडल नीचे आ गई है। क्योंकि मैंने एक Bull Call Spread बनाया था, Bull Call Spread का बायस होता है बुलिश। मेरे यहाँ पे तो मार्केट ने पूरी तरह से 180 डिग्री का रिवर्सल मार दिया है, तो अब मुझे इस पूरे बायस को रिवर्स करना पड़ेगा। अगर मैं प्राइस एक्शन ऐसे रीड कर रहा हूँ कि यहाँ पे पूरा रिवर्सल आ गया, अभी मैं इस, इस एडजस्टमेंट का एक और एडजस्टमेंट बताऊंगा जहाँ पे कि मुझे ऐसा लग रहा है नहीं शायद यहाँ से सपोर्ट ले सकता है, तो मैं पूरी तरह बेरिश भी नहीं हूँ और पूरी तरह बुलिश भी नहीं हूँ। वो एडजस्टमेंट भी अभी थोड़ी देर में सीखेंगे। अभी हम वो एडजस्टमेंट सीखते हैं कि क्या अगर मुझे ऐसा लग रहा है कि पूरी तरह मार्केट 180 डिग्री से पलट गया है तो अब क्या कर सकता हूँ मैं। क्योंकि मैंने एक Bull Call Spread बनाया, ऑप्शन क्या है मेरे पास, मैं एक Bear Put Spread बना लूँ, लेकिन ऑलरेडी मैं एक bull, sorry, bull call spread में हूँ जो जिसमें कि मेरी दो कॉल की लेग्स खड़ी हैं। Bear Put Spread जो है वो पुट की लेग्स का होता है, तो अगर मैं बोलूँ कि मुझे Bear Put Spread बनाना है तो क्या करना पड़ेगा, पूरा एक फ्रेश Bear Put Spread का पेयर बनाना पड़ेगा, जिसका सीधा सा मतलब है कि मैं कॉल स्प्रेड में लॉस बुक कर लूँ और एक fresh bear put, bear put spread बना लूँ। फेयर इनफ, ऐसा कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। दूसरा तरीका क्या है, क्योंकि मेरी कॉल्स की दो लेग खड़ी हुई हैं तो मैं Debit Spread की जगह बेरिश साइड का Credit Spread बना सकता हूँ। अभी हमने Credit Spread को डिस्कस नहीं किया, लेकिन बेसिक डेफिनेशन आप समझ लो। Bear Call Spread बनाने के लिए मुझे दो कॉल की लेग्स चाहिए। मैं क्यों इसको प्रेफर कर रहा हूँ, क्योंकि मेरे पास दो कॉल की लेग्स ऑलरेडी मेरे Bull Call Spread में है और मुझे लग रहा है यहाँ 180 डिग्री रिवर्सल हो गया प्राइस में, तो मैं जहाँ पे बुलिश मैंने डिप्लॉय किया था Debit Spread, मैं वहाँ पे उसको कन्वर्ट कर रहा हूँ बेरिश स्प्रेड में। This is the whole idea behind this. तो इसको डिप्लॉय करने के लिए मुझे क्या चाहिए, एक OTM call को बाय करना है और एक ITM call को सेल करना है। क्या मेरे पास OTM call है जो बाय की हुई है? मेरी OTM call है 20,100 पे, हम कहाँ पे हैं 19,900 में। तो ये OTM call है, मैंने बाय किया हुआ है, तो one leg is already there, तो मुझे इस लेग को फ्रेश डिप्लॉय करने की जरूरत नहीं है। दूसरा लेग क्या है मेरा, जहाँ पे मुझे एक ITM की कॉल सोल्ड चाहिए। ये मेरी जो ITM की कॉल है ये डीप OTM है, ITM नहीं है। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, एक मुझे ITM, deep ITM call चाहिए to convert this debit spread into a credit spread on the bearish side. तो अब हमें क्या करना है, ये फिर ये लेग मुझे चाहिए नहीं, क्योंकि ये लेग तो किसी काम का नहीं है, मुझे तो deep in the money call को सेल करना है, तो मैं इससे एग्जिट कर जाता हूँ। If I go here, मेरा PNL देखेंगे तो ये तीन रुपये सत्तर पैसे पे चल रही है, तो मैं इसे एग्जिट करने के लिए यहाँ पे तीन रुपये सत्तर पैसे में इसे एग्जिट कर जाता हूँ। मॉडिफाई पोजीशन, ये एग्जिट हो गया। मेरा पे ऑफ चार्ट कुछ ऐसा हो गया। What do I need, मुझे deep in the money call को गेट the option chain. मुझे deep in the money call को क्या करना है, सेल करना है। इन द मनी कॉल कौन सी हो जाएगी, उन्नीस छः सौ, उन्नीस सात सौ, कोई सी भी हो सकती है। मैं आपको एक बार उन्नीस सात सौ सेल करके देखते हैं। मैंने उन्नीस सात सौ को सेल कर दिया। जैसे ही मैंने उन्नीस सात सौ को सेल किया, मेरा जो स्प्रेड था जो कि बुलिश बायस वाला था वो पूरी तरह बेरिश बायस में कन्वर्ट हो गया है। अब अगर निफ्टी नीचे जाएगा तो मुझे पैसा मिलेगा, निफ्टी ऊपर चला गया तो मुझे लॉस होगा। मेरा यहाँ पे जो वो रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो थोड़ा सा नेगेटिव दिख रहा है, तो मैं थोड़ा क्या कर सकता हूँ, उन्नीस सात सौ की जगह थोड़ा और नीचे जा सकता हूँ। उन्नीस छः सौ की कॉल को अगर मैं सेल कर रहा हूँ तो आप देख रहे हो अब थोड़ा वन इस टू वन आ गया है। देखो यहाँ पे आप वन इस टू टू के बारे में मत सोचो, क्योंकि आप ऑलरेडी एक बुलिश स्प्रेड में ट्रैप्ड हो। आप कोशिश करो कि आप कितना ज़्यादा से ज़्यादा बचा सकते हो, क्योंकि प्राइस एक्शन से आपको ऐसा लगा कि मार्केट ने 180 डिग्री रिवर्सल मार दिया है, तो आपने अपनी पोजीशन का भी 180 डिग्री रिवर्सल कर दिया। क्लियर है, ये आपको समझ आ रहा है। अब अगर प्राइस निफ्टी नीचे गया तो आप पैसा कमाएंगे, ऊपर गया तो आपका लॉस होगा। हालांकि है दोनों साइड पे लिमिटेड है, अनलिमिटेड कुछ नहीं है, ठीक है। अब अगर मैं इसको चलाऊं, ये मैंने बीस तारीख को, सॉरी बीस तारीख को दस बज के सोलह मिनट पे एडजस्टमेंट कर दिया। अब मैं इसको थोड़ा आगे चलाता हूँ। अब मैं नेक्स्ट डे चला जाता हूँ ना, क्योंकि नेक्स्ट डे जा रहा हूँ, ऑलरेडी मुझे प्रॉफिट हो रहा है, क्योंकि क्या नेक्स्ट डे गैप डाउन हो गया और अब मुझे पैसा ही तब मिल रहा है जब मैं उल्टा जाऊँगा। हम और आगे चलते हैं, कभी भी आप एग्जिट कर सकते हो। मैं जस्ट आपको दिखाने के लिए कि अगर मैं आखिर तक भी, डे क्लोज होने तक भी इस पोजीशन को होल्ड किए रहता तो भी मैं सवा तीन बजे के अराउंड साढ़े छः हज़ार रुपये कमा के निकल जाता। क्या हुआ यहाँ पे, मैं चार हज़ार छः सौ समथिंग के लॉस में था। मैंने एक बुलिश स्प्रेड बनाया हुआ था, Debit Spread. मार्केट मेरे पूरी तरह अगेंस्ट चला गया। मैंने एक एडजस्टमेंट किया, मैंने एक लेग जो मेरे सेल वाला लेग था उसको स्विच किया, ठीक है, और उसको इन द मनी बना लिया। जो पहले आउट ऑफ द मनी था मैंने उसको इन द मनी बनाया और मेरा स्प्रेड उल्टा हो गया। अब मेरा Credit Spread बन गया क्योंकि मुझे इस पे तीन सौ सत्तासी रुपये का प्रीमियम मिला। ये मेरा Credit Spread बन गया और मेरा डायरेक्शन जो था ना स्प्रेड का पूरा चेंज हो गया, बेरिश हो गया। और जहां मैं लॉस कर रहा था वहां मैं प्रॉफिट में क्लोज कर रहा हूँ, ठीक है, क्लियर है। पॉज करके वापस जाके दो तीन बार देखोगे समझ आ जाएगा। Credit Spread समझ नहीं आया तो मैं आने वाले टाइम पे वीडियो बना रहा हूँ उसके ऊपर डिटेल में। अब हम वो सिचुएशन समझते हैं जहां मुझे ऐसा लग रहा है कि यार ये तो नीचे तो गिरा है बट पता नहीं पूरा गिर जाएगा कि नहीं गिरेगा। ठीक है, मैं कंफ्यूज्ड हूँ क्योंकि यहाँ पे मुझे सपोर्ट दिख रहा है, मुझे लग रहा है शायद यहाँ से सपोर्ट ले ले। ठीक है, और यहाँ पे गैप है, शायद यहाँ से सपोर्ट ले ले, मुझे ऐसा लग रहा है। और क्योंकि ये ब्रेकआउट हुआ है, अगर ये ब्रेकआउट लेके यहाँ से सपोर्ट लेके ऊपर चला गया तो ये एक सक्सेसफुल रीटेस्ट हो सकता है और पूरी तरह मार्केट वापस बुलिश हो जाए। तो I am little confused. तो अब यहाँ पे मैं पूरी तरह से अपनी पोजीशन को रिवर्स नहीं करना चाहता हूँ, बट कुछ इस तरह से एडजस्टमेंट करना चाहता हूँ कि मैं दोनों साइड से थोड़ा प्रोटेक्टेड रहूँ। अब हम उस सिचुएशन और उस टाइप के एडजस्टमेंट को समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो पहले तो मैं वापस वहाँ आ जाता हूँ। वेंसडे को सुबह दस बज के सोलह मिनट पे हमने सॉरी एडजस्टमेंट्स किए थे ना, सॉरी ए मैं पंद्रह, चलो हम वापस वहाँ आ जाते हैं वेंसडे को दस बज के सोलह मिनट पे। इसको मैं हटा देता हूँ जो हमने एक्स्ट्रा बाई किया था, वापस इसको मैं उसकी जगह ले आता हूँ। हम चार हज़ार छः सौ दो रुपये पचास पैसे के लॉस पे थे दस बज के सोलह मिनट पे जब ये कैंडल बनी थी, राइट। और यहाँ से हमें लगा था कि अब तो एडजस्टमेंट करना ही पड़ेगा, कुछ ना कुछ तो यहाँ गड़बड़ हो रही है। ठीक है, अब देखो मैं क्या चाह रहा हूँ कि अगर नीचे जाए तो भी मैं थोड़ा प्रोटेक्टेड हूँ और ऊपर चला जाए तो भी प्रोटेक्टेड हूँ। ये एक ब्रेकआउट लेवल है, या तो मार्केट यहाँ से सपोर्ट लेके और रीटेस्ट करके वापस चला जाएगा या नीचे गिर जाएगा। कुछ इस तरह का व्यू है और मैं दोनों साइड में अपने आप को प्रोटेक्ट करना चाहता हूँ। ठीक है, देखो अगर मुझे अपने आप को थोड़ा सा भी बेरिश बायस देना हो तो मुझे यहाँ पे क्या चाहिए, मुझे चाहिए एक Bear Put Spread. यानी कि अगर आप इसको ठीक से ऐसे समझो, जो हमने Bear Put Spread समझा, डेबिट Bear Spread, जिसमें कि हम अपने बेरिश बायस के साथ एक Debit Spread डिप्लॉय करते हैं, लेकिन मैं चाहता हूं कि मेरा Credit Spread भी मुझे प्रोटेक्शन देता रहे। तो इसका क्या मतलब है, मैं पूरी तरह से मेरे Debit Spread से बाहर नहीं निकलना चाहता हूं, लेकिन एट द सेम टाइम मैं बेरिश साइड पे एक प्रोटेक्शन चाहता हूं। अभी क्या हो गया, अभी नीचे आता है तो मुझे लॉस ही लॉस होगा। मैं यहाँ पे थोड़ा प्रोटेक्शन चाहता हूँ, प्लस मैं अभी भी होपफुल हूँ कि ये ब्रेकआउट सक्सेसफुल हो जाएगा, नहीं होता है तो थोड़ा प्रोटेक्शन चाहिए। कुछ इस टाइप का मेरा माइंडसेट है इस वक्त। क्या करूंगा मैं, मुझे बुलिश साइड पे प्रोटेक्शन चाहिए, वो कौन देगा मुझे, ये वाला कॉल का लेग देगा। क्यों देगा, क्योंकि ये अगर ऊपर गया तो ये लेग तो मुझे लॉस ही देने वाला है, तो ये वाला कॉल मुझे प्रोटेक्शन देगा, तो I will keep this leg. अब मुझे बेरिश साइड का प्रोटेक्शन चाहिए। बेरिश साइड पे प्रोटेक्शन मुझे कैसे मिलेगा, एक Bear Put Spread से मिलेगा। तो उसके लिए मुझे क्या चाहिए कि एटीएम या आईटीएम का पुट मैं बाय करूंगा और एक ओटीएम के पुट को सेल करूंगा। तो उससे मुझे क्या मिल जाएगा, एक बेरिश बायस वाला Debit Spread मिल जाएगा, जो कि मुझे इस साइड में प्रोटेक्शन देगा। देखो कैसे करते हैं, कंफ्यूज मत हो, मैं करके दिखाता हूँ। तो सबसे पहले तो मैं इस लेग से बाहर निकल जाता हूँ, क्योंकि अब इस लेग की मुझे जरूरत नहीं है। तीन रुपये सत्तर पैसे पे हमारे कोई मिल रहा है, हमने इस लेग से बाहर निकाल दिया।
मैं कहाँ पे हूँ इस वक्त? मैं 19,900 के आसपास में। गेट ऑप्शन चेंज करते हैं। मैं उससे निकला, मुझे क्या चाहिए? एक Bear Put Spread डालने के मुझे एक चाहिए एटीएम या स्लाइटली आईटीएम, मुझे एक पुट चाहिए। तो एटीएम क्या चल रहा है? उन्नीस हज़ार नौ, स्लाइटली आईटीएम ले लेते हैं। ये वाला पुट मुझे क्या करना है कि बाय करना है, तो मैं इस पुट को बाय कर लेता हूँ। और मुझे चाहिए क्या? दूसरा मुझे लेग चाहिए ओटीएम का पुट चाहिए। हाँ, तो मैं थोड़ा पीछे आ जाता हूँ और उन्नीस सात सौ का एक क्या करता हूँ कि यहाँ पे एक पुट को सेल कर देता हूँ। Now if I look at my position, look at this, ये मुझे क्या बता रहा है कि अगर अब मार्केट नीचे गिर गया तो भी मुझे कुछ पैसा तो मिल ही जाएगा, और अगर मार्केट वापस पलट गया तो ये जो कॉल मेरी यहाँ बाय खड़ी है ये मुझे अच्छा खासा पैसा दे देगी, बराबर है। तो अब मुझे दोनों साइड से प्रोटेक्शन मिल गया। अगर प्राइस यहीं रह गई, जो कि वेरी अनलाइकली है क्योंकि एक ब्रेकआउट लेवल है, तो प्राइस शायद यहाँ ना रहे, या तो ब्रेकआउट फेल होगा या सक्सेसफुल होगा, ऐसा मेरा माइंडसेट है उस वक्त प्राइस एक्शन को देख के। तो अगर प्राइस यहाँ कहीं रह गई तो मुझे लॉस होने वाला है, और जो लॉस पहले चार पाँच हज़ार चार सौ समथिंग का मैक्सिमम लॉस था वो सात हज़ार का हो गया है। इसलिए कहते हैं एडजस्टमेंट करो तो सोच समझ के करना जब आपको एडजस्टमेंट करना आए, अदरवाइज जब आपका ट्रेड आपके अगेंस्ट में जा रहा हो तो स्टॉप लॉस लेके बाहर निकल जाने का ऑप्शन आपके पास हमेशा होता है। एडजस्टमेंट अगर आपको आता है तभी करना है, क्योंकि एडजस्टमेंट के साथ भी एक रिस्क आती है। ठीक है, ये आपने क्या किया, डिप्लॉय कर दिया। अब मैं आपको बताऊं कि अगर आपने उन्नीस सात सौ के बजाय, ये अभी हमने क्या किया, उन्नीस सात सौ का ये पुट बाय किया। अगर आप सोचते हैं मैं उन्नीस आठ सौ कर लूँ या उन्नीस छः सौ कर लूँ तो इससे क्या फ़र्क पड़ता है। यहाँ पे हमें ऑप्स्ट्रा का ये जो पे ऑफ चार्ट होता है, जो विजुअल प्रेजेंटेशन है, बहुत हेल्प करता है, क्योंकि हम यहाँ पे जल्दी से चेंज करके देख सकते हैं। अगर सोचो आप बहुत ज़्यादा डीप इन द मनी नहीं गए होते और यहाँ पे आपने उन्नीस आठ सौ किया होता तो आपको प्रोटेक्शन तो मिला होता, लेकिन क्या है उस प्रोटेक्शन से कुछ खास फायदा नहीं हो रहा होता, है ना। आपका मैक्स लॉस कम होता, लेकिन आपको फिर भी कुछ लॉस होता अगर ये पूरी तरह इधर आ जाता, निफ्टी नीचे आ जाता। इसी तरह अगर आप और थोड़ा डीप इन द मनी उन्नीस सात सौ की जगह उन्नीस छह सौ का पुट सेल किए होते तो आप देखो क्या होता है, आपको बहुत अच्छा खासा प्रोटेक्शन मिलता, क्योंकि आपका प्रॉफिट जो थोड़ा सा बढ़ जाता, आपका मैक्सिमम लॉस थोड़ा बढ़ जाएगा। जो हमने लास्ट वीडियो में समझा है कि जितना आप एडजस्ट करेंगे, जितना आप प्रॉफिट की तरफ जाएंगे, उतना ही लॉस भी बढ़ेगा। ठीक है, तो मान लेते हैं हमने इसको डिप्लॉय कर दिया। अब सिचुएशन ये है कि अगर निफ्टी वापस ऊपर चला जाता है तो मुझे प्रॉफिट होगा, नीचे आ जाता है तो भी मुझे स्लाइट थोड़ा प्रॉफिट हो सकता है, यहाँ कहीं ख़त्म हो गया तो मेरे को लॉस लेना ही पड़ेगा। अब चलते हैं ज़रा आगे चलते हैं, फिर से हम इसको नेक्स्ट डे ले चलते या थर्टी थर्टी मिनट से भी ले जा सकते हो आप, देखो कैसे होता है। तो by the end of the day, क्योंकि अब मैं दोनों साइड से प्रोटेक्टेड हूँ तो मुझे ना चार्ट को ज़्यादा देखने की ज़रूरत नहीं है। मैं इसको तीन सोलह पे ले जाता हूँ, तीन सोलह पे मुझे चार हज़ार आठ सौ रुपये का लॉस हो रहा था। जो मेरा चार हज़ार छः सौ का लॉस था वो अब चार हज़ार आठ सौ का लॉस है, लेकिन इस पोजीशन को पोजीशन को नेक्स्ट डे कैरी करने में मुझे कोई डर नहीं है। क्यों नहीं? क्योंकि मैं दोनों साइड से प्रोटेक्टेड हूँ। अगर गैप अप या गैप डाउन हो जाए तो मैं पैसा ही कमाने वाला हूँ। हुआ क्या है, यहाँ पे ये बुधवार ये खत्म हो गया यहाँ पे, ठीक है, ये बुधवार खत्म हो गया यहाँ पे। नेक्स्ट डे क्या होता है, नौ बज के सोलह मिनट पे, क्योंकि वो गैप डाउन हो गया, वो नीचे आ गया, मैं ऑलरेडी मेरा लॉस आधे से कम हो गया। Now if I keep moving fast, एक पॉइंट सवा दस के आसपास मैं सोलह सौ रुपये के प्रॉफिट में हूँ। आपको इक्वेशन समझ आई? मैं चार हज़ार छः सौ के लॉस से दो एडजस्टमेंट किए मैंने, इसको निकाला, एक नया लेग खड़ी, दो, एक नया स्प्रेड खड़ा किया और मेरे इक्वेशन ये हो गई कि मैं दोनों साइड से प्रोटेक्ट प्रोटेक्टेड हूँ। अब हुआ क्या है, मैं जहाँ लॉस में था मैं सोलह सौ रुपये के प्रॉफिट में हूँ। जैसा मैंने बताया, आप ट्रेड से कभी भी निकल सकते जब आप कंफर्टेबल हो, ठीक है। जब आपको लगे कि अब मेरा प्राइस एक्शन कुछ साइडवेज जा रहा है क्योंकि ये मेरी डायरेक्शनल strategy है, कभी भी निकल सकते हो, क्योंकि आपने अपना लॉस तो बचा ही लिया, आपने कैपिटल प्रोटेक्ट हो गई है। जस्ट आपको दिखाने के लिए मैं इसको पूरा चला रहा हूँ लास्ट तक। सत्रह सौ, दो सौ देखो लॉस वापस, क्योंकि बीच में साइडवेज गया होगा, चौदह सौ, तेरह सौ, तेरह सौ, और ये लगभग अब Gamma इफेक्ट आने वाला है। कोशिश करनी चाहिए कि इस वक्त हम यहाँ नहीं रहें, ठीक है। <clears throat> दो बज के सोलह मिनट पे मुझे तेरह सौ रुपये मिल रहे हैं और मैं बारह सौ तेरह, सवा तीन बजे मुझे सात सौ रुपये मिल रहे हैं। मैं लॉस में नहीं हूँ, निकल मैं कभी भी सकता था, मेरे पास चॉइस थी। कोशिश ये करनी चाहिए कि Gamma इफेक्ट जो कि लास्ट दिन आता है, और स्पेशली रा एक्सपायरी के एक्सपायरी के दिन डेढ़ बजे और ढाई बजे, मेरा एक्सपीरियंस ये बोलता है कि कुछ वाइल्ड स्विंग्स आते हैं, तो कोशिश ये करनी चाहिए कि बारह, साढ़े बारह, एक बजे के से पहले अपनी पोजीशन पूरी तरह क्लोज कर लो, जो मिल रहा है उसे लेके घर चले जाओ, क्योंकि जब एक बार Gamma इफेक्ट आएगा तो को आपको नहीं पता क्या होगा उस वक्त, ठीक है। तो हमने दो एडजस्टमेंट सीखे आज के वीडियो में कि कैसे आप अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकते हो अगर ट्रेंड आपके पूरी तरह अगेंस्ट चला जाए, 180 डिग्री रिवर्सल मार दे, या आपको ऐसा लग रहा है कि 180 डिग्री रिवर्सल होने वाला है, और या फिर ट्रेड आपके अगेंस्ट तो चला गया लेकिन आप कंफर्म नहीं हो, आपको यहाँ पे कोई सपोर्ट भी दिख रहा है और आपको थोड़ा इनडिसीजन है कि क्या पता नीचे जाएगा नहीं जाएगा, तो आप अपने लिए कुछ इस तरह के एडजस्टमेंट कर सकते हो कि जहां आप अपने लिए दोनों साइड से प्रोटेक्शन को खड़ा कर सकते हो।
उम्मीद करता हूँ आपको समझ आया होगा। नहीं समझ आया तो फिर से रिवर्स करके देखना बहुत आसान है। प्रैक्टिस नहीं करोगे तो कभी डिप्लॉय नहीं कर पाओगे, इसलिए प्रैक्टिस कर लो। आ, ये जो है ऑप्स्ट्रा, इसमें बैक टेस्ट ये जो हमने किया है सिमुलेशन, ये फ्री नहीं है, इसके लिए पंद्रह सौ रुपये का पर मंथ का सब्सक्रिप्शन लगता है। But there is another option जिसको बोलते हैं Stockmock. Stockmock भी इस तरह का आपको सिमुलेशन दे की वो फैसिलिटी देता है और उसका सब्सक्रिप्शन है भी सिर्फ चार सौ रुपये का, चार सौ रुपया पर मंथ। मैं भी अपना वहाँ पे एक अकाउंट खोल रहा हूँ, ये वाला सब्सक्रिप्शन जैसे ही एंड हो जाएगा। अगर आप चाहते हो कि आप मेरे रेफरल से वहाँ पे Stockmock में अकाउंट खोलना चाहते हो तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगा। उससे मुझे कुछ क्रेडिट पॉइंट्स मिलेंगे। उनका होता क्या अभी तक मैंने खुद भी Stockmock को ज़्यादा डिटेल में स्टडी नहीं किया। फ्यूचर में एक वीडियो बना दूंगा Stockmock पे कि कैसे उस पर करते हैं। ठीक है, so thank you very much.